यह लाल जटनी है इसको हम लसल और कचली से बनाते हैं यह हमारा ध़ी बड़ा है इस पेसल बहुत ही बेटरीन स्वाद है इसका दोस्तों स्वाद के दिवानों को मैं लेकर आए हूँ आज यहां कलकत्ता चाट बंडार पे जो की उत्योग बवन के बिलकुल सामने है आपको यहां पे बड़ी बड़ी दुकानों जैसी शानों शौकत नहीं मिलेगी लेकिन उनसे भी बैतरीन फेस्स मिलने वाला है और आज हम यहां पे खाने वाले इनका पनीर चिल्ला और दही बड़ा तो लेट्स टेस्ट इप तो दोस्तों मेरे साथ हैं यहां के ओनर दीपक शर्मा जी मेरे बागो जिन जब स्टाट किया था रवाशज़ कर लगए 50 से संधिंग चिल्ला था हमारे में हमारे बड़ IPO I next इंट मैं ब्रोक कचरे से बनाते हैं तुक्त वारे है। तो दोस्तों इसको स्टार्ट करते हैं इसका टेस्ट लेते हैं जैसा कि बता रहे हैं इनके फादर की चालू की हुई है जो की खुद वैध्यत है आयरवेदिक तरीके से लोग बनाते हैं इसको तो आपको खाने के बाद में कोई पिकल भी नहीं होने वाली है और इसका टेस्ट वाकी बहतरीन है यह हमारा दही बड़ा है इस पेसल इस रही बड़ा हम छोटे छोटे चोटे वाले नहीं बनाते हैं बड़ा चोड़ा मनाते हैं आयरेश से पुरा जिसमें तरफला साथ होता है तरफला मिक्स करते हैं पेट में कोई गेस नहीं कोई एस्टी नहीं ठीक है बड़ा कारते हैं आठड करते हैं इसके हम फिर उपर से छोले राज में धिर हम खजुरृली चट्नी भरि चट्नी लाल चट्नी में ओपर से हम धरी डालते हैं धिर साइड में जीरा डालते हैं और मैंस करें खाने का तरीका स्वादिस्ट एक अलग अलग टेस्ट आएगा दही बड़े गोश्टी खायोंगे पर आप कभी हमारा कलकत्ता चाट बंडर के नाम से मसूर दही बड़ा है वो खाके दीखिएगा इसकी अलग जाये के मिलेंगे आपको अलग स्वाद मिलेगा ज दोस्तों जैसा कि दीपक जी ने में पूरा एक्स्क्लेइन करती है इसमें क्यात्या है तो आहिए इसका टेस्ट करते हैं वाकी मैं आपको बतातूं कि इनका पनीद चिल्ला खाने के बाद में आपको 56 इंच का सीना चीएगा यह तही बड़ा फिनिश करने के लिए एक आज तो पुल कुल वैल्या पॉर मनिए यह हैं आफ यह आईए हैं और दाए ugh 중 जरू टेस्ट कीजिए दोस्टो हमने इनका पनीरचिला भी टेस्ट कर लिया है तर्म gwyn extrater if और और यहां के और हैं कि व्टक्रण इंग उल्हाने कि उन्होंने से किसी तरी आड़का कोई चार्जॉज नहीं किया है डेश फिन बहुत ही बहुत ही बहुत ही छफक्षोर किस वीडियो झाल झाल झाल